दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया को बुरी तरह रौंदते ही टीम इंडिया से कांप रहा है अफ्रीका। उनके कप्तान ने दिया है हैरान कर देने वाला बयान। तो क्या बोल गए हैं दोस्तों साउथ अफ्रीका टीम के कैप्टन, बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच एक टी ट्वेंटी श्रृंखला है जिसकी शुरुआत होने में बहुत कम वक्त बचा है। जी हाँ दोस्तों, 28 सितंबर से इसकी शुरुआत होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये पूरी की पूरी जो श्रृंखला होने वाली है उसमें तीन टी ट्वेंटी के साथ साथ तीन ओडीआईज भी रहने वाले हैं। ऐसे में श्रृंखला के शुरू होने से पहले भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला खेली, जिसके पहले मुकाबले में भारतीय टीम को बहुत ही करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा था। लेकिन उसके अगले दो मुकाबलों में भारतीय टीम ने बहुत अच्छी खेल दिखाया और दोनों ही मुकाबले जीते। दूसरा मुकाबला जो कि आठ आठ ओवर का था उसे भारतीय टीम ने छह विकेट से अपने नाम किया और तीसरा मुकाबला जो कि पूरे बीस बीस ओवर का था उसे भी भारतीय टीम ने छह विकेट से अपने नाम किया। तीसरा मुकाबला जो कि काफी कांटे का मुकाबला था, उस मुकाबले में भारतीय टीम के कप्तान Rohit Sharma ने काफी अच्छी कप्तानी की और भारतीय टीम के बल्लेबाज Virat Kohli, suryakumaryadav और हार्दिक पांड्या ने शानदार कैमियो दिखाते हुए मैच को आसानी से भारतीय टीम को झोली में डाल दिया। ऐसे में जीत के बाद भारतीय टीम जो है वो ऐसा दिखा रही है कि टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय टीम का जो पलड़ा है वो काफी भारी रहने वाला है। इसी को देखते हुए साउथ अफ्रीकाई कैप्टन ने एक बहुत ही चौंकाने वाला बयान दिया। टीम इंडिया काफी ज्यादा एग्रेसिवली क्रिकेट खेल रही है। उन्होंने कहा कि अगर वो इस तरह से खेलते नहीं तो अफ्रीका टीम के लिए भी उनसे जीतना काफी ज्यादा मुश्किल रहने वाला है। आगे उन्होंने कहा कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया जो कि एक शानदार टीम है और इसके सामने बड़ी बड़ी क्रिकेट की टीमें घुटने टेक देती हैं, लेकिन टीम इंडिया ने जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया का बुरा हालत कर दिया उसे देखकर तो अब हम भी डर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि आने वाले सीरीज में हमें चौकन्ना रहना होगा, वरना भारतीय क्रिकेट टीम हमारे पीछे ही पड़ जाएगी। अब देखने वाली बात होगी दोस्त उनके टीममेट्स का क्या रिएक्शन आता है और क्या वो कुछ एक्स्ट्रा प्लान बनाते हैं भारतीय टीम को हराने के लिए। आपकी इस पर क्या राय है comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। क्रिकेट की सब खबर पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।